अस्सलाम वालेकुम। आज हमने अपना चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ना है, जिसमें हम लोगों ने अपना Consonant R पढ़ना है। सबसे पहले हम लोगों ने अपने तीन चैप्टर्स में बाईस कॉन्सोनेंट्स पढ़े थे और दो कॉन्सोनेंट्स हमारे रह गए थे। हमने बाईस पढ़ लिए थे, टोटल चौबीस हैं, तो तेईसवें नंबर वाला हम आज पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम लोगों ने सिर्फ आर पढ़ना है, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे लिख के बता दिया है हिंट्स के लिए कि सबसे पहले आप लोग ये जहन में रख लें कि आर की दो टाइप्स हैं, ठीक है। एक टाइप है इसकी अपवर्ड, इसको यूँ अपवर्ड लिखना होगा, और दूसरी टाइप है डाउनवर्ड, जिसमें इसको यूँ डाउनवर्ड लिखना होगा, ठीक है, यूँ डाउनवर्ड। और ये दोनों लाइट में है, ठीक है, इसको भी लाइट लिखना है, इसको भी लाइट लिखना है, ठीक है। तो ये हमारी इसकी दो टाइप्स हैं। अब इसको लिखने के लिए पिटमैन ने चार रूल्स दे दिए कि इनको किस तरीके से लिखना है। सबसे पहला पहला रूल है कि जब लफ्ज़ आर से शुरू हो तो आर को अपवर्ड लिखना है, ठीक है। जब हमारे पास कोई भी वर्ड जो है वो आर से स्टार्ट होगा तो हमने उसको अपवर्ड लिखना होगा, जैसे कि है रेड, रा, रोड, ठीक है। अब रेड में हमने जो अपना Consonant R है उसको हम लोगों ने अपवर्ड लिखा है, फिर डी का स्ट्रोक लिख दिया और शॉर्ट ई का वावल साइन, ठीक है। फिर रा है, रा को हम लोगों ने स्ट्रेट लिख दिया सिर्फ आर और साथ में वावल लगा दिया है, वावल साइन। इसी तरह रोड भी आर से लफ्ज़ स्टार्ट हो रहा है तो इसको भी अपवर्ड लिखना है। फिर दूसरे रूल में वो ये कहता है कि जब लफ्ज़ आर से शुरू हो और उससे पहले वावल हो तो उसको फिर डाउनवर्ड लिखना होगा। जैसे कि एयर है, एयर में अब हमारे पास पहले वावल आ रहा है, ठीक है, एयर, तो इसको हम लोगों ने डाउनवर्ड लिखना होगा, ठीक है। डाउनवर्ड लिख के वावल का साइन, फिर आर में, आर में भी पहले आर फिर एम और साथ में वावल साइन आर्म। फिर और है ओ आर और, इसमें भी सिंपल आर को डाउनवर्ड लिखना है और वावल साइन लगा देना है, ठीक है। थर्ड में है जब लफ्ज़, सॉरी फिक्रा नहीं, लफ्ज़, जब लफ्ज़ आर पे ख़त्म हो तो आर को डाउनवर्ड लिखना है। यहाँ पे क्या था, जब लफ्ज़ आर से शुरू हो तो आर को अपवर्ड लिखना है और यहाँ पे जब लफ्ज़ आर पे ख़त्म हो तो आर को डाउनवर्ड लिखना है। ये इसका उलट है, ठीक है। थर्ड वाला जो है नंबर फर्स्ट का उलट है। इसमें ये कह रहा है कि जब लफ्ज़ आर पे ख़त्म होगा तो आर को डाउनवर्ड। अब जैसे डोर है, एंड किस पे आ रहा है? आर पे, तो इस आर को हम लोगों ने डाउनवर्ड लिखना होगा। सिंपल डी का स्ट्रोक, फिर आर का स्ट्रोक डाउनवर्ड और वॉवल साइन। फिर कार है, कार में भी आर का स्ट्रोक जो है हम लोग डाउनवर्ड लिखेंगे, के का स्ट्रोक, फिर साथ ही आर का स्ट्रोक और साथ में यहाँ पे वावल साइन। नंबर फोर पे है जब लफ्ज़ आर पे ख़त्म हो मगर उसके बाद कोई वावल आ जाए, ख़त्म आर पे ही हो रहे लेकिन इसके बाद वावल आ जाए तो आर को फिर अपवर्ड लिखना होगा, ठीक है। जैसे कि कैरी, बाद में वावल आ रहा है, मैरी बाद में वावल साउंड आ रही है, तो इसको हम लोगों ने क्या करना होगा कि इसको अपवर्ड लिखना होगा। ये वाला नंबर फोर जो है ये नंबर सेकंड सेकंड नंबर वाला जो रूल था उसका उलट है। इसमें हम लोगों ने पढ़ा था जब लफ्ज़ आर से शुरू हो तो और उससे पहले वावल आ जाए तो डाउनवर्ड, और इसमें हमने पढ़ा है कि जब लफ्ज़ आर पे ख़त्म हो मगर उसके बाद कोई वावल आ जाए तो उसको अपवर्ड लिखना होगा, ठीक है। इसको डाउनवर्ड लिखना था, इसको अपवर्ड लिखना था। एग्जाम्पल है कैरी, के का स्ट्रोक, आर का स्ट्रोक अपवर्ड लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे डॉट, यहाँ पे डॉट। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था कि जब किसी वर्ड के लास्ट में हमारे पास वाई की साउंड आती है तो हम लोग यहाँ पे वावल साइन लगाते हैं डॉट का, चाहे वो हैवी हो या लाइट हो। फिर मैरी है, मैरी में भी पहले एम का स्ट्रोक फिर आर का स्ट्रोक अपवर्ड, ठीक है, और वावल साइन लगा देने हैं। तो सिंपल यहाँ पे बुक में भी उसने यही वाले रूल बताए हैं। यहाँ पे उसने कुछ नोट दे दिया है कि चे और रे, कि जो हम लोगों ने चे का स्ट्रोक पढ़ा था, जो चे जे थे वो भी इसी तरह के ही स्ट्रोक थे लेकिन अपवर्ड से डाउनवर्ड थे। और ये जो रे वाला स्ट्रोक है ये डाउनवर्ड टू अपवर्ड है। अब ये दोनों देखने में तो सेम लग रही हैं लेकिन ये सेम नहीं है। इसमें यहाँ पे इसने बताया कि चे and ray these strokes are These strokes are somewhat similar but they are different in slope and in direction in which they are written. कि एक तो ये इनकी डायरेक्शन चेंज है, ठीक है, इनकी डायरेक्शन चेंज है। चे जो है अपवर्ड से डाउनवर्ड लिखा जाएगा और जो आर है उसको डाउनवर्ड से अपवर्ड लिखा जाएगा, और स्लोप में भी इनका फ़र्क है, ठीक है। चे जो है सिंपल टी वाला जो स्ट्रोक है सीधा, उसको हम लोगों ने थोड़ा सा टेढ़ा कर देना है, लाइक ये सिक्सटी के एंगल पे बन जाएगा, ठीक है।
सिक्सटी के एंगल पे ये बन जाएगा तो ये होगा हमारे पास जे। और जब हमारे पास इसको ज़्यादा हम लोग इसको टेढ़ा करके लिखेंगे, जितना लाइन से करीब लिख सकेंगे, तकरीबन ये हमारे पास थर्टी का एंगल बन जाएगा, तो ये हमारे पास होगा आर. ठीक है, क्या हमने पढ़ा है कि एक तो इनकी डायरेक्शंस चेंज हैं अपवर्ड से डाउनवर्ड, और दूसरा इनके स्लोप में थोड़ा सा फ़र्क है। फिर वो कह रहे हैं कि चे is written downward at a small angle from the vertical, ray is always written upward at a small angle from horizontal. मैंने आपको बता दिया ऊपर। From the inclusion of consonant R in shorthand writing see instruction P, इसको बस छोड़ दें। तो ये मैंने आपको रूल्स समझा दिए। इसके बाद इसने थोड़ी सी शॉर्ट फॉर्म्स बता दी हैं। शॉर्ट फॉर्म्स में बताया है कि जब हम सिंपल are को अपवर्ड ऑन the line लिखेंगे तो उसका मतलब होगा R, A R E R. और जब हम लोग वही आर वाला थ्रू the line लिखेंगे तो उसका मतलब ये होगा आवर या आर, ठीक है, या ओ you are या एच ओ you are, ठीक है, इन दोनों में से कोई एक मतलब होगा। जब हम लोग लाइट टिक लगाएंगे अबव the line, छोटा सा लाइट टिक लगाएंगे तो इसका मतलब होगा एंड। और जब वही टिक हम लोग ऑन the line लगाएंगे तो उसका मतलब होगा शुड। अब इसमें आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि हमने हु का भी जो टिक था वो हमने इसी तरीके से पढ़ा था, बट वो हैवी था और ये लाइट है। और इनके जिस तरह हमने चे और रे का पढ़ा है ना कि स्लोप में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसका भी थोड़ा सा स्लोप में डिफरेंस है। हु जो है सिमिलर स्ट्रेट है, थोड़ा सा वर्टिकल स्लाइटली स्लांटेड है, और ये शुड जो है ये थोड़ा सा ज़्यादा स्लांटेड है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों ने कंफ्यूज नहीं होना। फिर your are का स्ट्रोक ये जो है इसको हम लोग डाउनवर्ड वाला स्ट्रोक ऑन the line लिखेंगे तो इसका मतलब होगा your, through the line लिखेंगे तो इसका मतलब होगा एयर। हुज जी वाला, जी वाला स्ट्रोक जो है वो थ्रू the line लिखेंगे तो उसका मतलब होगा हुज। हमने पीछे पढ़ा था कि जी वाला स्ट्रोक जो है वो ऑन the line लिखेंगे तो उसका मतलब क्या होगा वाज। इसी तरह से लार्ज है, जे वाला स्ट्रोक ऑन the line हम लोग लिखेंगे तो इसका मतलब होगा लार्ज। फिर हम लोग इथ वाला स्ट्रोक ऑन the line लिखेंगे तो इसका मतलब होगा thank या फिर थैंक्ड, ठीक है। अब यहाँ पे उसने फ्रेज का बता दिया थोड़ा कि in a phrase to go हम लोगों ने किस तरीके से लिखने हैं। इसने बताया है कि टू गो जो है हम लोगों ने टू का साइन लगा के गो का और साथ में वावल साइन लगा देना। अब हम लोगों ने यहाँ पे वावल साइन क्यों लगाना है, हमने पीछे शॉर्ट फॉर्म में पढ़ा था कि लाइन से ऊपर अबव the line हम लोग जी का स्ट्रोक लिखेंगे तो उसका मतलब होगा गो। ऑन the line हम लोग जी का स्ट्रोक लिखेंगे तो उसका मतलब होगा गिव या फिर गिवन। तो जब हम लोग टू गो को हम लोग इस तरीके से अगर हम लोग लिखेंगे तो हम लोग इसमें कंफ्यूज रह जाएंगे कि हमने इसको टू गिवन या टू गिव तो नहीं लिखा। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए उसने नीचे वावल साइन लगा दिए ताकि हमें आसानी हो जाए पढ़ने में, समझने में कि हमने टू गो ही लिखा है, टू गिव या टू गिवन नहीं है, ठीक है। ये हमने अपनी शॉर्ट फॉर्म्स पढ़ ली हैं और चार रूल हम लोगों ने पढ़े हैं इस चैप्टर में। टोटल सात रूल हैं आर लिखने के। सात रूल में से अब मैं दूसरा आप लोगों को बताती हूँ कि बाकी के तीन रूल इसने कौन से बताए हैं। टोटल सात रूल हैं, बस इन सात रूल्स को जहन में रखना है और आप लोगों ने समझना है इसको, ठीक है। अब उसने सेकंड नंबर पे बता दिया कि हमें ऑकवर्ड जॉइनिंग, ऑकवर्ड जॉइनिंग मतलब जो पिछले रूल्स हम लोगों ने पढ़े हैं उन रूल्स के मुताबिक अगर हम लोग अपनी आउटलाइन बनाएंगे तो वो थोड़ी सी ऑकवर्ड लगेगी, थोड़ी सी बुरी लगेगी, मतलब अजीब लगेगी। तो उनसे बचने के लिए उसने आगे तीन रूल इसके बता दिए हैं, मज़ीद तीन रूल के उनको किस तरीके से लिखना होगा, ठीक है। अब उसने क्या कहा है कि हम लोगों ने आर को डाउनवर्ड लिखना होगा जब आर का स्ट्रोक एम से पहले आएगा, ठीक है। कि एम से पहले जब आर का स्ट्रोक आएगा तो उसको हमने डाउनवर्ड लिखना होगा, ठीक है। आर का स्ट्रोक लिख दिया आर, फिर एम का स्ट्रोक, साथ में रूम वावल साइन। और जो पिछला हमने पढ़ा था कि जब हमारा वावल साइन, जब हमारा लफ्ज़ आर से शुरू हो तो हमने आर को अपवर्ड लिखना है। उसके मुताबिक अगर हम लोग इस लफ्ज़ को लिखते हैं रूम को तो हमारी आउटलाइन कुछ इस तरह से बनती जो कि खूबसूरत नहीं थी और लिखने में भी मुश्किल होती। तो इसलिए इससे बचने के लिए उसने कहा है कि हमने इस तरह इस तरीके से नहीं लिखना। अगर हमारा आर जो एम जो है सॉरी आर एम जो है वो आर के बाद आएगा तो हम लोगों ने अपनी आउटलाइन जो है इस तरीके से लिखनी होगी, हमने अपने आर को डाउनवर्ड लिखना होगा, ठीक है। दूसरा रूल उसने ये बता दिया है कि इत सॉरी टी डी जे जे इत, इनसे पहले आर आएगा तो आर को अपवर्ड लिखेंगे।
ठीक है, टी डी चे जे इत, इन फाइव कॉन्सोनेंट्स को आप लोगों ने याद रखना है कि इन फाइव कॉन्सोनेंट से पहले जब आर आएगा तो उसको अपवर्ड लिखना होगा, जैसे कि है लफ्ज़ आर्च। ठीक है, आर्च को अब हम लोगों ने सिंपल are का स्ट्रोक और चे का स्ट्रोक साथ में वावल साइन लगा देना है आर्च। अगर हम लोग पहले वाले रूल के मुताबिक लिखते हैं तो कुछ इस तरह से लिखते हैं हम लोग इसको, जो कि वही बात के लिखने में मुश्किल होती और खूबसूरत आउटलाइन भी नहीं लग रही, तो ये गलत है। ठीक है, इसलिए हम लोगों ने आर्च को इस रूल के मुताबिक इस तरह लिखना है कि जब टी डी चे जे इत आएंगे आर से पहले तो उनको हम उस टाइम हम लोगों ने आर को अपवर्ड लिखना होगा। फिर नंबर थ्री पे है, नंबर थ्री रूल है कि upward after a straight stroke, कि जब हमारे पास स्ट्रेट अपवर्ड स्ट्रोक के बाद आर आएगा तो आर को अपवर्ड ही लिखना होगा। जैसे कि है लफ्ज़ रीर। ठीक है, रीर को हम लोगों ने इस तरह से लिखना है, लेकिन अगर हम लोग पिछले वाले रूल को फॉलो करते हुए लिखें तो रीर हम लोग को हम लोग इस तरह से लिखेंगे जो कि गलत होगा। तो इसके मुताबिक हम लोगों ने लिखना है कि कुछ स्ट्रोक्स थे ना जो कि स्ट्रेट अपवर्ड स्ट्रोक थे, जैसे कि वी वाला स्ट्रोक था, सिंपल मतलब जो अपवर्ड लिखे जा रहे थे, इन स्ट्रोक्स के साथ हम लोगों ने आर को अपवर्ड ही लिखना है। ठीक है, अगर ये बाद में आएंगे तो। तो बस इस लेक्चर में हम लोगों ने यही पढ़ना था। क्या पढ़ा कि आर की टू टाइप्स हैं, अपवर्ड डाउनवर्ड। फिर इसके हम लोगों ने सात रूल पढ़े हैं। इन सात रूल्स को आप लोगों ने जहन में रखना है और इनकी दो दो एग्जाम्पल्स याद करनी है हर रूल के साथ, ताकि आपको क्लियर हो जाए। ठीक है, फिर डिफरेंस ऑफ हम लोगों ने चे एंड रे पढ़ा है, फिर शॉर्ट फॉर्म्स पढ़ी हैं, फिर ऑकवर्ड ज्वाइनिंग के भी थ्री रूल्स पढ़े हैं। अब इस चैप्टर में कितनी एक्सरसाइजेज दी हुई हैं? एक्सरसाइज नंबर थर्टीन और फोर्टीन और फिफ्टीन। एक्सरसाइज हाँ सॉरी फिफ्टीन, तीन एक्सरसाइज एक्सरसाइजेज हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, एक्सरसाइज नंबर थर्टीन नहीं करनी। ठीक है, एक्सरसाइज नंबर थर्टीन आप लोगों ने नहीं करनी। एक्सरसाइज नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन आप लोगों ने होमवर्क करनी है। ठीक है, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें सर, ये अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। कोई भी क्वेश्चन हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर मौजूद होता है, आप वहां से मुझसे राब्ता कर सकते हैं। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें दोनों पेजेस का।
और एक्सरसाइज नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन का होमवर्क आप लोगों ने मुझे जमा करवाना है और एग्जाम्पल्स की भी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है? दो दिन का आप लोगों के पास टाइम होगा। एक दिन में आप लोगों ने इनको समझना है, एक्सरसाइज की प्रैक्टिस सॉरी एग्जाम्पल्स की प्रैक्टिस करनी है और फिर एक्सरसाइजेस की। अब यहाँ से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। और फिर इसका भी स्क्रीनशॉट ले लें। ओके, ये था हमारा आज का लेक्चर। अल्लाह हाफिज़।